नमस्कार दोस्तों, मैं ashishantil। आज मैं आपको दुनिया का सबसे छोटा तरीका बताऊंगा कि किसी भी आकृति में स्क्वायर यानी कि वर्ग कैसे गिना जाता है। यह बड़ा क्वेश्चन हम करेंगे, पहले उसका बेस करके देखते हैं। बेस देखिए, जैसे इसको है, पहले आप क्या करो, एक दो, कितने डब्बे हैं? दो, तो दो लिख दो। इस तरफ कितने बॉक्स है? बॉक्स एक दो तीन चार, तो चार लिख दो। इस तरफ दो वो है तो दो लिख दो, चार है तो चार लिख दो। अब घटते क्रम डिसेंडिंग ऑर्डर में आ जाओ। दो से कम, एक से कम जीरो, चार से कम, तीन से कम दो, और आपस में गुणा कर दो। चार दूनी आठ, तीन एकम तीन, और जीरो को अगर आप किसी से गुणा करोगे तो आपको पता है वो जीरो ही होता है, इसलिए उसको करने का जरूरत नहीं थी, बट कोई बात नहीं। तो आठ और तीन ग्यारह, इस आकृति में ग्यारह, ग्यारह स्क्वायर पड़ते हैं ग्यारह। कई लोगों को लगेगा नहीं है, अरे ग्यारह ही है, मैं दिखा भी सकता हूं ग्यारह कैसे है। देखिए पहले ग्यारह ही है, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, आठ तो सिंगल वाले हो गए। उसके बाद स्क्वायर बोलते हैं, अगर दो इधर है तो दो इधर है तो दो इधर है तो दो इधर, चार इधर है, चार इधर है, चार इधर है तो चार इधर, उसको स्क्वायर बोलते हैं। तो एक स्क्वायर होगा, देखना ये, ये एक पक्का होगा क्योंकि दो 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 डब्बे बन रहे हैं। एक स्क्वायर होगा इससे अगले वाला, अगर मैं मार्कर चेंज करूं तो ये, ये भी होगा स्क्वायर पक्का होगा, और एक स्क्वायर होगा उससे अगले वाला, तो तीन आपको दिख रहे होंगे। इसलिए हर बार मुझे साबित करने की जरूरत नहीं है और आपको भी बार बार इतना बड़ा करने की जरूरत नहीं है कि हमें गिनने पड़े। आठ और तीन ग्यारह, हम सीधा करते ना, बोला सर सीधा कैसे करेंगे, दोबारा बताना एक बार। किसी भी आकृति में, ये लो मैं मार्कर चेंज कर लूं फिर बात करते हैं। एक दो, इस तरफ दो डब्बे हैं, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ, इस तरफ नौ डब्बे हैं। घटते क्रम में आ जाओ, दो एक जीरो, जीरो की जरूरत नहीं है, कोई बात नहीं। नौ आठ सात गुणा कर दो, नौ दूनी अठारह, आठ एकम आठ, इसकी जरूरत नहीं थी, यह हो गया आपका छब्बीस। भले ही गिन के देख लेना, इसमें छब्बीस मिलेंगे, पक्का छब्बीस मिलेंगे। नेक्स्ट एक दो तीन चार, तो चार हो गया, एक दो तीन तो तीन हो गया। जो छोटे वाला है ना उससे शुरू करा करो क्योंकि जल्दी जीरो पे पहुंच जाओगे। लाइक यहां से तीन दो एक शून्य, जीरो पर बहुत जल्दी पहुंच गए, आसानी रहेगी। चार तीन दो एक, इसका तो वैसे फायदा भी नहीं था। चार तिया बारह, तीन दूनी छह, दो एकम दो, इसकी जरूरत नहीं थी। बारह छह अठारह और दो बीस, आपका आंसर हो जाएगा। इतनी बड़ी आकृति में बीस स्क्वायर, बीस स्क्वायर। अब ये देख लो, एक दो तीन तो तीन लिख दिया, दो तीन चार पांच छह सात आठ, आठ लिख दिया, तीन दो एक शून्य, सात छह पांच।
आठ तिया चौबीस, कितनी जल्दी कर पाओगे आप लोग? चौबीस, सात दूनी चौदह, छह एकम छह, और इसकी जरूरत नहीं है, आप जानते हो। तो चौदह और छह बीस और चौबीस चवालीस, इस आकृति में चवालीस हो जाएंगे, चवालीस स्क्वायर। अब मैं उम्मीद करता हूं जो सबसे पहला बॉक्स आपको दिखाया था इसको आप सोल्व कर पाओगे। बहुत ज्यादा है इसमें, जितने दिख रहे हैं उनसे काफी ज्यादा है, बताओ कितने हैं। इसी प्रकार से और क्वेश्चन लेकर आऊंगा, मैं फिर आऊंगा, जरूर आऊंगा। नमस्कार।